<laughs> चलो बच्चों अब पढ़ाई करते हैं। एक सेकंड, तुम सब लोग ये सब चीज क्या लेके आए हो?
मैम आपको नहीं पता, हम सब लोग के पास आरसी कार आ चुके हैं, रिमोट कंट्रोल आरसी कार। आपके पास है क्या? हम लोग के पास इंडियन आरसी कार है, यहाँ पे सारे के सारे स्टूडेंट के पास है। आपका कहाँ है आरसी कार?
हाँ मैम, अब तो हर बच्चे लोग और हर टीचर लोग के पास आरसी कार आ चुकी है, आपका कहाँ है? हाँ, मुझे तो लगता है कि मैम गरीब है, मैम के पास आरसी कार नहीं है, और अगर नहीं हुआ ना तो मैं मैम से नहीं पढ़ूंगा। जिसके पास रिमोट कंट्रोल कार नहीं होती हम लोग उसका रिस्पेक्ट नहीं करते दोस्तों। ये हमारा ग्रुप का जेनजी वाला स्टाइल है।
हाँ टीचर, आपके पास अगर आरसी कार नहीं है तो हम लोग नहीं पढ़ेंगे आपसे। टीचर को बाइकआउट करो। ए टीचर निकल जाओ यहाँ से, आपके पास आरसी कार नहीं है ना हम लोग ये स्कूल में पढ़ेंगे ना हम लोग फीस देंगे।
<laughs> अरे रुक जाओ रुक जाओ, ये आरसी कार कौन सा बवाल चीज आ गया है लॉस सैंटोस में कि होना जरूरी है? ये क्या है भाई? मैम जो आपका ओरिजिनल कार होता है ना उसका ये मिनी वर्जन है, इसे आप रिमोट से भी चला सकते हैं और प्लस इसके अंदर बैठ के भी घूम सकते हैं, और ये बैटरी से चलती है। आजकल ये बहुत ट्रेंड में है, सब लोगों के पास है, आपके पास नहीं है?
नहीं,
मेरे पास तो ये बड़ी वाली XUV 700 है, मैंने हाल ही फिलहाल में खरीदी है, देखो कितनी बड़ी है, इसी से मैं आना जाना करती हूँ।
क्या मैम, मेरे पास आपसे ही बड़ी फॉर्च्यूनर थी, मैंने इसे मिनी कार में बदल दिया और आप अभी भी ये XUV 700 चला रहे हैं। छी मैम, ऐसी बात है तो मैं तो यहाँ नहीं पढ़ने वाला ये स्कूल में। मैं अपने पापा को भी बोल करके नाम कटा लूंगा। जिस स्कूल में टीचर के पास रिमोट कंट्रोल कार नहीं है वो स्कूल में मैं नहीं पढ़ने वाला। दोस्तों तुम लोग पढ़ो, मैं तो चला। देखिए मैम, मैं ये गाड़ी में बैठ भी सकता हूँ और ये गाड़ी से मैं अब जा रहा हूँ। जब आपके पास आरसी कार आ जाए ना तब मुझे बुलाइएगा पढ़ाने के लिए, तब मैं आऊंगा, वरना तो मैं नहीं आने वाला।
हाँ मैम, मेरा दोस्त तो चला गया, मैं भी जा रही हूँ क्योंकि आपके पास आरसी कार नहीं है। जा रही हूँ मैं, मेरा भी स्टैंडर्ड है, आरसी कार होना जरूरी है। हट जाइए मैम, मैं तो जा रही हूँ। आपके पास आरसी कार नहीं है, ऐसा थोड़ी ना होता है भला। मैम मैं ना एक नया स्कूल में एडमिशन कराऊंगा जिसके पास सारे सारे के टीचर के पास आरसी कार हो, आप जैसे नहीं गरीबों गरीब, मतलब आरसी कार नहीं है आपके पास। चलो निकलते हैं, चल मेरे फॉर्च्यूनर वाले भाई, हम लोग कहीं दूसरा स्कूल में एडमिशन कराते हैं।
मैम सच में मैम, आपसे तो ऐसा उम्मीद नहीं था कि आपके पास आरसी कार ना हो, लेकिन छोड़ो मैम, हम लोग तो जा रहे हैं। आप अकेले ये बड़ी वाली गाड़ी के साथ पढ़ाना खाली क्लास को, ठीक है? चलो दूसरा स्कूल ढूंढते हैं।
<laughs> ये क्या हो गया दोस्तों, मेरे सारे के सारे स्टूडेंट चले गए। अगर सारे के सारे स्टूडेंट चले जाएंगे तो कोई फीस नहीं देगा, और अगर कोई फीस नहीं दिया तो मैं गाड़ी की किस्त कैसे भरूंगी, और अगर गाड़ी की किस्त नहीं बढ़ी तो ये गाड़ी ना बैंक वाले लोग उठा के लेके चले जाएंगे। ओ नो, अब मुझे कुछ करना पड़ेगा, लेकिन मैं क्या करूं, मैं तो सिर्फ रो सकती हूँ। दोस्तों मेरा स्कूल बर्बाद हो गया, मैं बर्बाद हो गई, मेरे स्कूल के सारे के सारे स्टूडेंट चले गए। अब बताओ मैं क्या करूंगी? ऊपर वाले प्लीज किसी को भेज दे जो मेरा यहाँ पे हल निकाल पाए, मुझे भी कोई आरसी कार दे पाए। सिंचन इस बार थार मैं चलाऊंगा। नहीं फ्रैंकली भैया मैं चलाऊंगा। नहीं सिंचन मुझे चलाने दे, फ्रैंकली भैया फिर मैं रो दूंगा। अच्छा यार सिंचन तू ही चला ले, ये हुई ना बात। ओके यार ये देखो छटाक से यार ये भाई थार के अंदर बैठ चुका है। सिंचन का बच्चा ना कभी नहीं सुधरेगा।
गाइस मैं आपको बता रहा हूँ ना हम लोग कहाँ जा रहे हैं। हम लोग जा रहे हैं गाइजर सिंचैन का एडमिशन कराने के लिए स्कूल में। भाई बहुत दिनों से गाइजर आप देख पा रहे होंगे सिंचैन स्कूल जा ही नहीं रहा है, इसलिए नहीं जा रहा है क्योंकि यार भाई इसका नाम कट चुका था पिछले वाले स्कूल में। और गाइजर हम लोग अच्छा वाला नया स्कूल का तलाश कर रहे थे, तो फाइनल यार आज हमें एक स्कूल मिला है जहां पे यार सिंचैन अच्छे से पढ़ सकता है। अरे हाँ, लॉस सैंटोस का नंबर वन स्कूल है जहां पे गाजर एक टीचर है, ईवल करके कुछ टीचर है, पिंक कलर का ड्रेस पहनती है। और गाइजर वो टीचर ना सुनने आता है कि बहुत ही बहुत ही खड़ूस है और गाइजर अच्छा पढ़ाती है। भाई सिंचन जैसे बिगड़ेल और भाई साहब बदमाश बच्चे के लिए ना वो टीचर परफेक्ट है। सिंचन को गाइजर डांटेगी, मारेगी, होमवर्क कराएगी और गाइजर इसे डिसिप्लिन में रखेगी। क्या पता Franklin भैया मैं ही उसे डिसिप्लिन में रख दूं, टीचर को और स्कूल को भी। भाई कुछ भी हो सकता है, सिंचन का भरोसा मैं भी नहीं कर सकता क्योंकि पता है ना आपको सिंचन जहां होता है वहां पे गाजर गड़बड़ कांड हो ही जाता है। अब चलो यार एक काम करते हैं, जल्दी जाके देख ही लेते हैं कि भाई यार वहां पे चल क्या रहा है, मतलब कि स्कूल में यार सिंचन को एडमिशन मिलेगा भी कि नहीं। Let's go. And guys यार भाई सिंचन अगर तुझे एडमिशन मिल गया ना तो अच्छे से पढ़ाई करना बाबा। अरे आप चिंता मत करिए, मैं पढ़ाई में एकदम आग लगा दूंगा। अरे यार वाह, ये जोश अच्छा है। लाइटर से ये जोश एकदम खराब है भाई। क्या बोलता है सिंचन, सिंचन जो बोलता है आधा बस समझ ही नहीं आता। सुन सिंचन, जो टीचर कहेगी वही तुझे करना है। जब वो बोलेगी होमवर्क करने तो होमवर्क करना, जब वो बोलेगी पढ़ने तो पढ़ना, जब वो बोलेगी खड़ा होने तो खड़ा होना, और जब वो बोलेगी टॉयलेट करने तो टॉयलेट कर देना। भाई सिंचैन मजाक मस्ती भाई मत कर, वो टीचर ना बहुत ही बहुत ही खड़ूस है, तुझे ठीक कर देगी। भाई देख लेना, जितना यहाँ पे तू बदमाशी निकाल रहा है ना, मेरे सामने बदमाशी दिखा रहा है ना, वहां पे यार सारी की सारी हेकड़ी तुम्हारी निकल जाएगी। चलो गाइजर जल्दी जाते हैं भाई, बस ये स्कूल आ गया। ये देखो ये है गाइजर ईवल टीचर का स्कूल। अब यार टीचर से मिलते हैं। ओके यार फाइनली आ चुके हैं स्कूल। एक सेकेंड, ये क्या, यहाँ पे तो टीचर रो रही है। गाइस ये देखो, सबको रुलाने वाली टीचर खुद ही रो रही है। क्या Franklin भैया, ये तो पहले से ही रो रही है, ये क्या हमें सिखाएगी? अरे हाँ यार चलो एक काम करते हैं, इससे पूछते कि क्यों रो रही है। अरे मैम टीचर आप क्यों रो रहे हो? हाँ मैम आप क्यों रो रहे हो? <laughs> मेरे सारे के सारे स्टूडेंट भाग गए, चले गए, क्योंकि मेरे पास यहाँ पे आरसी रिमोट कंट्रोल कार नहीं है, इसी वजह से। क्या कहा भाई, यहाँ पे सारे के सारे आपके स्टूडेंट भाग गए क्योंकि आपके पास रिमोट कंट्रोल कार नहीं है, ये तो बहुत ही बुरा हुआ। अरे हाँ बहुत ही बुरा हुआ मैम। मैम आप चिंता मत करिए, हम लोग हैं ना, हम लोग आपकी मदद करेंगे। <laughs> अच्छा तुम लोग कौन हो? अरे मैम मैं हूँ Franklin और मैं हूँ सिंचैन, मैं यहाँ पे ना न्यू एडमिशन कराने के लिए आया हूँ। हाँ हम लोग यहाँ पे न्यू एडमिशन कराने के लिए आए हैं, बट अब कोई फायदा नहीं, सारे के सारे बच्चे भाग चुके हैं, स्कूल बंद हो चुका है, ताला लग चुका है। अब बताओ मैं क्या करूंगी? पता है मुझे अपनी गाड़ी की किस्त भी देनी है, बहुत ज्यादा मैंने लोन में ये वाली गाड़ी ली है। अब यहाँ पे कोई बच्चा नहीं आएगा तो फीस नहीं आएगी, उसके बाद यहाँ पे मैं ये गाड़ी की लोन भी नहीं दे पाऊंगी।
अरे मैम आप चिंता मत करिए, मैं जो काम करूंगा ना उससे आपके सारे के सारे स्टूडेंट वापस आ जाएंगे और हाँ आपको हर महीने फीस भी मिलेगी। <laughs> ये तो अच्छी बात है, बट तुम लोग करोगे कैसे? मैम जो आपके पास इतनी बड़ी वाली XUV 700 है ना गाड़ी, एक काम करते हैं उसे ना मिनी आरसी कार में बदल देते हैं। क्या ऐसा हो सकता है? अरे हाँ ऐसा हो सकता है मैम। अरे वाह, एक काम करो, कर दो कर दो। लेकिन मैम उसके बदले आपको मेरा एक काम करना पड़ेगा। जो नीचे जो छोटा बच्चा सिंचन दिख रहा है ना, वो बहुत ही शरारत करता है, बहुत ही बदमाश है। आपको अपने स्कूल में रखना है और इसे पूरे तरीके से ठीक कर देना है। मतलब कि टाइम पे होमवर्क करे, टाइम पे उठे, टाइम पे खाना खा ले और टीवी देर रात तक ना देखे और मोबाइल भी ज्यादा ना चलाए, ठीक है? <laughs> ये सब मेरे बाएं हाथ का खेल है, बच्चे को तो मैं सुधार देती हूँ। बट ये बच्चा नहीं है, ये बहुत ही बड़ा बदमाश है, क्या पता ये आपको ही सुधार दे। अरे नहीं, देखने में तो ये बहुत ही अच्छा है, प्यारा बच्चा। बस दिखने में ही प्यारा बच्चा है, हरकत में तो भाई दुलारा बच्चा भी नहीं है। छोड़ो मैम, आपको यार अपनी गाड़ी को मिनी आरसी कार में बदलना है ना। <laughs> तो चलिए आइए, मैं आपकी गाड़ी को इस तरीके की जो मेरी महिंद्रा थार है उस टाइप की मिनी आरसी कार में बदल देता हूँ। अगर तुम ऐसा कर दोगे तो मैं तुमसे एक साल की फीस नहीं लूंगी। अरे वाह, एक साल तक फ्री में पढ़ाऊंगा शिनचैन को, फीस भी नहीं दूंगा। अरे वाह मैम, तो चलिए आइए, इंतजार किस बात का, आइए गाड़ी में बैठिए, मैं आपको सब चीज गाड़ी में बैठने के बाद बताता हूँ। अरे फ्रैंकली भैया, ये तो गाड़ी बहुत ही बड़ी है। हाँ ये तो बहुत ही बड़ी है, क्या इसका मिनी वर्जन बन जाएगा? अब गाइस बेनी के हाथों में गाइस ये देखो, ये है XUV 700। भाई कितनी कमाल की और कितनी प्रीमियम गाड़ी है दोस्तों। ये है गाइस महिंद्रा की गाड़ी, आप लोगों को तो याद ही होगा भाई हमारा जो थार है ना वो भी गाइस महिंद्रा का ही है, इसीलिए मुझे पक्का यकीन है भाई यहाँ पे बेनी ना इसे यार मॉडिफाई करके मिनी आरसी कार में बदल देगा। तो मैम आप चिंता मत करिए, हम लोग के पास ना एक बंदा है जो गाड़ी को मॉडिफाई करता रहता है, मैं उसके पास ये गाड़ी ले जाऊंगा और वो कुछ ही घंटों में ये गाड़ी को ना मिनी आरसी कार में बदल देगा। <laughs> ये तो बहुत ही बढ़िया है, उसके बाद मेरे सारे स्टूडेंट वापस आ जाएंगे। हाँ आपके सारे के सारे स्टूडेंट वापस आ जाएंगे और और भी स्टूडेंट आएंगे क्योंकि आपके पास इतनी कमाल की मिनी आरसी कार होगी XUV 700, पूरे लॉस सेंटोस में किसी के पास भी नहीं है, आपके पास होगी। और हाँ मैम, आप लॉस सेंटोस में पॉपुलर मैम बन जाएंगे, पॉपुलर टीचर। सोचिए मैम आपका कितना फायदा होगा। <laughs> अरे वाह, तुम लोग कितने अच्छे हो, मेरे बारे में कितना कुछ सोच रहे हो। अरे मैम हम लोग तो अच्छे ही हैं, हम लोग दिल से अच्छे हैं। बस मैम आप एक काम करिएगा। हाँ हाँ बोलो बोलो, ये जो मैं काम बता रहा हूँ ना वो अपने सारे के सारे स्टूडेंट से भी करा लीजिएगा। प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि पता है मैम हम लोग यहाँ पे रोजाना आप लोग को इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग और मजेदार गेमिंग वीडियो प्रोवाइड करते रहते हैं, इसीलिए वो मिस ना करें। इसलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना। ये मैम आप एक काम करिएगा, सारे के सारे स्टूडेंट लोग को बता दीजिएगा। हाँ मैम प्लीज, और वीडियो को लाइक करने भी बोलिएगा।
<laughs> चिंता मत करो, मैं तुम्हारा चैनल सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और हाँ वीडियो को शेयर भी करवा दूंगी। वाह मैम, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। देख रहे हो दोस्तों, मैम करवा रही है तो इसका ये मतलब है कि आपको भी करवाना होगा। तो जल्दी जाओ, चैनल को सब्सक्राइब करो, ये वीडियो को लाइक करो और अपने पांच दोस्तों के साथ ये वीडियो को शेयर करो और हाँ अपनी फेवरेट मैम के साथ भी शेयर करना ये वीडियो को। चलो तो मैम आ चुके हैं हम लोग बेनी के पास, ये देखिए ये रहे। अब गाइजर इसके अंदर ले चलते हैं गाड़ी को। फाइनली गाइजर गाड़ी अंदर आ चुकी है। हेलो बेनी, कैसे हो यार? मैं नया गाड़ी लेके आ गया। अरे Franklin, तुम यहाँ पे, और ये मैम कौन है? अरे अरे ये हमारे स्कूल की, मतलब कि लॉस सैंटोस के स्कूल की टीचर है, प्रिंसिपल है। पता है इनकी जो गाड़ी है पीछे XUV 700, इसे छोटा करना है। अरे हाँ, मिनी थार जितना। अच्छा अच्छा, ऐसा, और ठीक है, हो जाएगी, कोई बात नहीं। गाड़ी थोड़ी सी बड़ी है, थोड़ा ज्यादा समय लगेगा, बट मैं इसे छोटा बना दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। अरे देख लो बेनी, उसमें सनरूफ वनरूफ सब आ जाएगी ना, बैटरी से चलेगी और रिमोट से चलेगी। चिंता मत करो Franklin, मैं रिमोट कंट्रोल कार आराम से बना दूंगा। आप लोग घर जाइए, मैं कुछ ही घंटों में बना करके आपके घर कोरियर कर दूंगा। ओके तो यार ये तो बहुत ही बढ़िया है। शिनचैन और टीचर चलिए आइए मेरे घर आइए, चाय नाश्ता करिए, उतनी देर में आपकी गाड़ी ना रेडी होकर के मेरे घर की तरफ आ जाएगी पार्सल में। उसके बाद अपनी गाड़ी से आप मजे करिएगा, आपकी बन जाएगी mini XUV 700 RC car. हाँ तब आएगा बहुत ही मजा। चलो तो गाइजर घर चलते और इंतजार करते हैं भाई हमारी गाड़ी को बन के आने का।
One hour later.
Guys finally यार ये देखो बॉक्स आ चुका है और इसके अंदर है गाइजर यहाँ पे टीचर का भाई मिनी XUV 700 तो खोल दिया जाए कि छोड़ दिया जाए? अरे फ्रैंकली भाई खोल दिया जाए। <laughs> खोल दिया जाए। अब गाजर से खोल देना चाहिए, तो चलो एक काम करते, खोल दिया जाए, खुल जा। एंड गाइस ये देखो फाइनली गाइजर हमारी XUV 700 mini वाली तैयार हो चुकी है। कितनी कमाल की लग रही है दोस्तों। अरे हाँ फ्रैंकली भैया सच में कमाल की लग रही है। अब टीचर आपके भी पता है स्कूल में बहुत ज्यादा स्टूडेंट आने वाले हैं ये ये गाड़ी देख करके। हाँ तुमने सही कहा, तो जाइए ये गाड़ी को अब ले जाइए। <laughs> हाँ चलो ये गाड़ी को ले जाती हूँ मैं। ओके तो यहाँ पे टीचर यार ये अपनी छोटी वाली मिनी XUV 700 को यार लेके जा रही है। अब पता है ये यार यहाँ पे स्कूल में इसका लाइन लगने वाले हैं बच्चे लोग का, क्योंकि अब यहाँ पे बहुत सारे बच्चे लोग आने वाले हैं। देखो तो ये गाड़ी कितनी कमाल की है दोस्तों, मस्त तरीके से चल रही है। अरे बाप रे मैम आपको चलाने भी आता है ना? <laughs> आता है आता है, चिंता मत करो, ये छोटी है ना। हाँ ये थोड़ी सी छोटी है बट ढंग से चलाइए इसे तो वरना टूट जाएगी। अरे फ्रैंकली भैया अब बताइए क्या करना है हमें? हमें क्या करना है? तुम्हें स्कूल जाना है? नहीं मैं सोच रहा हूँ कोई और स्कूल जाऊँ। ओके तो यार शिनचैन सोच रहा है कोई और स्कूल जाए। आप ही लोग कमेंट करके बताओ गाइजर शिनचैन को कहाँ एडमिशन कराना चाहिए, ये ईवल टीचर वाले स्कूल में या फिर गाइजर कोई और दूसरे बढ़िया वाले स्कूल में? आप लोग कमेंट करके बताओ। हाँ दोस्तों कमेंट करके बताओ। और हाँ आज के वीडियो कैसा लगा ये भी बताना। अगर वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना। ओके तो गाइजर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye दोस्तों।